Pregnancy में हर औरत उस समय का इंतजार करती है जब उनका बच्चा पेट में मूव करे। आमतौर पर दूसरे और तीसरे ट्राइमेस्टर में ज्यादातर प्रेग्नेंट औरतें पेट में शिशु की मूवमेंट फील करती हैं। ये उनका अपने होने वाले बेबी के साथ घर में कम्युनिकेट करने का एकमात्र तरीका होता है। इसलिए आज की इस वीडियो में मैं प्रीति यादव आपको बताऊंगी कि pregnancy me baby ki movement कब शुरू होती है, baby ki movement feel ना होने पर क्या करना चाहिए और pregnancy me baby ki movement feel ना होने के कारण क्या है। सबसे पहले बात करते हैं कि baby ki movement कब शुरू होती है। pregnancy में नई माओ को अक्सर ये चिंता होती है कि उनका होने वाला बेबी मूव नहीं कर रहा है, लेकिन गर्भ में शिशु के हलचल करने का समय हर महिला में अलग अलग होता है। जिस महिला की पहली pregnancy है उसे अपने होने वाले बच्चे की मूवमेंट थोड़ी देर से पता चलती है। पहली बार प्रेग्नेंट हुई महिलाओं में 24 हफ्ते के बाद शिशु की मूवमेंट फील होती है, तो वहीं जिन महिलाओं का दूसरा बच्चा होता है उन्हें 20 हफ्ते में मूवमेंट मालूम होने लग जाती है। 20 हफ्ते से पहले शिशु की मूवमेंट नहीं मालूम होती, क्योंकि तब तक शिशु बहुत छोटा होता है। इसलिए कहा जा सकता है कि नई माओ के मुकाबले पहले बच्चा पैदा कर चुकी माओ को मूवमेंट जल्दी पता चल जाती है। अभी तक हमने ये जाना कि pregnancy me baby ki movement कब शुरू होती है। अब हम ये जानते हैं कि अगर मूवमेंट नहीं हो रही है तो फिर आपको क्या करना चाहिए। तो सबसे पहली बात कि गुनगुने पानी से नहाएं, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि pregnancy में ये तकनीक बहुत सी महिलाओं के काम आती है। इसमें आप टब को गुनगुने पानी से भरें और फिर बाथ लें। इससे न केवल आप अच्छा फील करेंगी, बल्कि इससे पेट में होने वाले भ्रूण की मूवमेंट भी बढ़ेगी। इसके अलावा pregnancy में ऐसे समय पर अपने पेट पर हल्की मालिश करना बेबी मूवमेंट को बढ़ाने का अच्छा तरीका है। इसमें जब आप अपने पेट पर मालिश करेंगी या टच करेंगी तो आपका होने वाला शिशु उस पर रिएक्ट करेगा। इससे आप उसकी मूवमेंट बढ़ा सकती हैं, लेकिन ध्यान रखना है कि मालिश हमेशा हल्के हाथों से ही करें। इसके अलावा सेकंड ट्राइमेस्टर के आखिर तक शिशु गर्भ में अपनी माँ की कई सारी आवाजों को सुन सकता है। इसलिए इस दौरान अपने शिशु से बात करने से आपके और आपके बेबी के बीच एक कनेक्शन स्ट्रांग बनता है। और ऐसा भी माना जाता है कि pregnancy में बेबी मूवमेंट के लिए ये एक बेहतरीन तरीका है। फिर भी अगर आपको हलचल फील नहीं हो रही है तो आपको गहरी सांस लेनी चाहिए, क्योंकि अगर आपका ब्लड प्रेशर और हार्ट बीट नॉर्मल होगी तो आपको अपने होने वाले बेबी की मूवमेंट फील हो जाएगी। इसके अलावा अगर आपको pregnancy के 24वें हफ्ते तक पेट में शिशु की कोई भी गतिविधि फील नहीं हुई है तो आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, जिसके बाद डॉक्टर आपको बुलाकर अल्ट्रासाउंड करने की सलाह देंगे, जिसमें आप पता लगा पाएंगी कि आपका जो बेबी है वो हेल्दी है या फिर नहीं।
ऐसे में baby ki movement ना होने पर आप स्ट्रेस में चली जाती है। इस स्ट्रेस को दूर करने के लिए आप हमारी कुछ कहानियां सुन सकती हैं, जिसके लिए आप हमारे एंड्रॉइड ऐप Pocket Kahaniyan को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकती हैं, जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप साइड में आ रहे कार्ड पर भी क्लिक कर सकती हैं। तो यहाँ पर हम आपको ऐसी कहानियां देते हैं जो आपको जिंदगी को देखने के नजरिए को बदल देती है। तो pregnancy के दौरान आप अपना समय Pocket Kahaniyan को जरूर दें। फ्रेंड्स, अभी तक हमने ये जाना कि अगर pregnancy me baby ki movement ना दिखी तो क्या करें। अब हम ये जानते हैं कि pregnancy me baby ki movement ना दिखने के रीजंस क्या होते हैं। कई बार शिशु की मूवमेंट ना पता लगने से प्रेग्नेंट औरतें घबरा जाती हैं, लेकिन ज्यादातर केस में स्थिति नॉर्मल रहती है। पर ऐसा भी हो सकता है कि पेट में पल रहे शिशु का मुंह एंटीरियर पोजीशन में हो, जिसके कारण आपको अपने baby ki movement feel नहीं हो रही है। अगर एंटीरियर पोजीशन में प्लेसेंटा आगे की ओर बढ़ रहा है तो आपको अपने baby ki movement feel नहीं होगी। इसलिए अगर आपको 2 घंटे तक बेबी की कोई भी मूवमेंट फील नहीं हो रही है तो फिर आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पेट में बेबी ज्यादा मूव नहीं कर रहा है तो इसके कारण डिलीवरी डेट करीब आना भी हो सकता है, क्योंकि डिलीवरी के नजदीक होने पर गर्भ में स्पेस कम हो जाता है, जिससे बेबी को मूव करने में प्रॉब्लम आती है। इसलिए pregnancy के आखिरी महीने में डॉक्टर से कंसल्ट करते रहें, ताकि डॉक्टर टाइम टू टाइम आपके होने वाले बेबी का चेकअप करते रहे। इससे आपको पता चलता रहे कि आपका बेबी हेल्दी है या नहीं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको इस वीडियो के जरिए pregnancy me baby movement कब होती है ये जानने में हेल्प मिली होगी। इसके अलावा अगर आपको ये जानना है कि pregnancy में सिजेरियन डिलीवरी कब होती है तो आप हमारी स्क्रीन पर आ रही इससे रिलेटेड वीडियोस को देख सकती हैं, जिसमें हमने इसके बारे में बताया है। इसके अलावा pregnancy से रिलेटेड और भी जानकारी के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को भी देख सकती हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस channel pregnancy tips and advice को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। हम वीडियो लाइव होने के 1 घंटे के अंदर आए सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। अब मैं मिलूंगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।